कौन जिम्मेदार है? दिल्ली सरकार जिम्मेदार है या उपराज्यपाल जिम्मेदार है? दिल्ली सरकार कहती है उपराज्यपाल फाइल रोकते हैं, उपराज्यपाल कहते हैं दिल्ली सरकार फाइल रोकती है। कौन जिम्मेदार है?
दिल्ली सरकार है इसके लिए,
ढाई महीने से हमें ढाई महीना हो रहा है, ठीक है। सचिवालय के आगे हम बैठे हुए हैं, इतने बड़े बड़े नेता वहाँ पर आते हैं, ठीक है, सारे अधिकारी वहाँ रहते हैं।
कौन नेता है?
वहाँ पर सी वो हमारे सी एम जी आते हैं, एल जी आते हैं, हमारे गहलोत जी आते हैं, सारे वहीं आते हैं, सचिवालय पे ही आते हैं, लेकिन हमसे कोई मिलने को राजी नहीं हो रहा है सर।
खामियां सरकार की थी, अफसरों की थी। और मुख्यमंत्री जी बोलते हैं ऐसे हम सबसे पूछ के काम करेंगे, तो बिना पूछे हमें क्यों हटाया गया? जनता से इन्होंने पूछा क्यों नहीं और हटा दिया क्यों इन्होंने हमें?
हम इस वक्त मौजूद हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के आवास से चंद कदमों की दूरी पर और बड़ी संख्या में दिल्ली की बसों में तैनात जो बस मार्शल्स हैं वो इस वक्त मुख्यमंत्री आवास के बाहर जो है वो प्रदर्शन कर रहे हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से ये मार्शल्स हैं। इनका कहना है कि इनका रोजगार जो है वो दिल्ली सरकार ने छीन लिया है। आज से लगभग पाँच साल पहले, छह साल पहले इनको बसों में महिलाओं की सुरक्षा के लिए तैनात किया गया था, लेकिन आज ये लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। ये बताइए, धरना प्रदर्शन क्यों, रोजगार क्यों छीना गया है आप लोगों को?
सर, सबसे पहले आ, आपका न्यूज चैनल का धन्यवाद करते हैं। और बात है हमारा रोजगार की, तो रोजगार सरकार ने इसलिए छीन लिया कि सिविल डिफेंस एक्ट का हवाला देकर। तो सिविल डिफेंस एक्ट तो एक आपदा में आता है, तो आपदा का इन लोगों को पहले ध्यान नहीं था। आपदा में हम लोग पहले काम करते थे, तो आठ दस साल का रोजगार तुमने किस वेब पे दिया था हमें डी टी सी में बस मार्शल के तौर पे? हमें सवाल जवाब आप दे सकते हो? नहीं दे सकते, क्योंकि डी के एम साहब ने जो हटाया है हमें, तो उनसे सवाल जवाब करने हम गए थे तेरह दिसंबर को। तेरह दिसंबर को उन्होंने पूछा साहब किस बेस पे लगाया था और किस बेस पे आपने हटाया, तो उन्होंने सीधा सीधा दिल्ली सरकार की गलती बताई, दिल्ली सरकार से गलती हो गई है। हमने भी उनसे कहा हाथ जोड़ के, सर हमें हमारा रोजगार दे दीजिए, जो हमारा लंबे समय से आपने रोजगार लगाया था, जिसके तहत हमारा भविष्य खराब कर दिया, क्योंकि भविष्य हमारी जो पढ़े लिखे युवा थे, रोजगार थे, उनका भविष्य पूरी तरह तबाह हो गया है। अब हम हाथ जोड़ के सरकार से भी यही गुहार कर रहे हैं कि हमारा रोजगार हमें वापस कर दीजिए साहब।
कौन लगता है कि कौन जिम्मेदार है? दिल्ली सरकार जिम्मेदार है या उपराज्यपाल जिम्मेदार है? दिल्ली सरकार कहती है उपराज्यपाल फाइल रोकते हैं, उपराज्यपाल कहते हैं दिल्ली सरकार फाइल रोकती है। कौन जिम्मेदार है?
दिल्ली सरकार है इसके लिए। कोई नोटिस नहीं, कुछ है नहीं। एस डी एम डी एम जो अधिकारी है उन्होंने कोई नोटिस दिया हमको? वह अनपढ़ थे, आई ए एस नहीं थे। हमको बुला बुला के बीस बीस साल तीस तीस साल बेकार कर दी उनने। कोई अधिकारी अनपढ़ थे सारे सारे, कोई अधिकारी पे एफ I R दर्ज हुई? ऐसी सादरे में हो गया। डी एम ने वहां से बुला के बीकानेर से भर्ती कर दिए। दिल्ली के लोग नहीं थे ना पर।
चलिए I S को।
दिल्ली सरकार के कोई भी अधिकारी, ना कोई मंत्री, ना कोई अधिकारी मिलने नहीं आया आज तक। दो तीन महीना हो गए, हमारे बहुत से साथी शहीद भी हो गए। दिल्ली सरकार कहती है मरने पे एक करोड़ देंगे। अरे हमारे एक साथी की, बहुत से साथियों की टांग कट गई ऑन ड्यूटी, उन्होंने एक लाख रुपए की सहायता नहीं की उनके परिवार को। उनका परिवार रोड पे भटक रहा है। आज उनका ही परिवार नहीं, दस हजार सात सौ बानवे लोग रोड पे भटक रहे हैं। दस हजार सात सौ बानवे में परिवार है वो, जो कि लाखों परिवार हैं, माताएं बहनें हैं, बड़े बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, ये दवाई गोली को लेकर सबको परेशान है। हम रोजगार के लिए तड़प रहे हैं, रोजगार नहीं है।
कब आपकी नौकरी गई?
सर इकतीस अक्टूबर को हमारी नौकरी चली गई थी एक लेटर के माध्यम से, और हमें नोटिस भी नहीं दिया गया। पहले ही एक लेटर आया, भाई उस दिन से आपको नहीं आना है। मैं एम सी डी में मार्शल था, आपने देखा होगा जब सदन लगता था एम सी डी का, तब भी हमारे सिविल डिफेंस के बंदे वहीं रहते थे। जब मेयर का चुनाव होने वाला था, जब मेयर चुनने वाली थी, वोटिंग था, जब जो लड़ाई हो गई थी वहाँ पे, तब भी हम वहाँ सिक्योरिटी के तौर पे हम खड़े होते थे। आपके जो एम सी डी की राम कहानी बताते हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कम से कम मैं वो डेली देखता हूँ, वो हमारा भी नाम ले सिविल डिफेंस का। Thank you sir. Madam कर लीजिए।
आप कहाँ पे तैनात थे?
सर मैं डिपो में थी, राजघाट डिपो से हूँ, मार्शल।
कब से आपको सैलरी मिली? सैलरी मिल रही है अब आपकी?
सर सैलरी तो हमें मिल गई, लेकिन हमारा रोजगार ही नहीं है हमारे पास। ये बताइए, अब हम ढाई महीने से, हमें ढाई महीना हो रहा है, ठीक है, सचिवालय के आगे हम बैठे हुए हैं, इतने बड़े बड़े नेता वहाँ पर आते हैं, ठीक है, सारे अधिकारी वहाँ रहते हैं।
कौन नेता है?
वहाँ पर सी वो हमारे सी एम जी आते हैं, एल जी आते हैं, हमारे गहलोत जी आते हैं, सारे वहीं आते हैं, सचिवालय पे ही आते हैं, लेकिन हमसे कोई मिलने को राजी नहीं हो रहा है। सर हमें ढाई महीना हो रहा है, ठीक है, हम बेरोजगार हो रखे हैं। आपने हमें जब लगाया था हमसे पूछा नहीं, ठीक है, हमें ऑर्डर दे दिया कि आपको हम ड्यूटी दे रहे हैं, और हमें बिना हमें बिना पूछे हमें निकाल दिया। क्यों निकाल दिया सर? हमें उसके लिए अभी तो तीन महीने नोटिस देना चाहिए था ना इन्होंने। जब हमें बाकायदा ऑर्डर के साथ इन्होंने निकाला, ज्वाइनिंग दी, तो हमें ऑर्डर के साथ तो निकालना चाहिए था, इन्होंने हमें निकाल दिया, बेरोजगार कर दिया हम लोगों को। अब हम कहाँ जाएंगे? जो हमारा गोल्डन टाइम था, जब हम कहीं और तैयारी करते किसी और चीज के लिए, तो हमने अपना यहाँ दे दिया, इनको दे दिया।
कब से आप नौकरी कर रही हैं?
सर मुझे चार साल हो गए हैं, चार साल हो गए, चार साल मेरा बहुत होता है।
कौन कौन है?
मेरे घर में मेरे मम्मी पापा हैं, भाई है, बहन है, सब है मेरे घर में।
कैसे घर चलता है?
रेंट में रह रही हूँ सर, दस हजार रुपये रेंट जाता है मेरे घर का। कैसे करे, मेरे पापा कर रहे हैं, उनके ऊपर बहुत टेंशन होनी, बहुत प्रेशर है, अकेले से घर थोड़ी ना चलता है किसी के, रेंट में रहने वाले बंदे के बहुत मुश्किल हो रही है सर। यहाँ पर जॉब लेने जाओ तो एक्सपीरियंस मांगते हैं, एक्सपीरियंस हमारे पास रहा नहीं है, पढ़े लिखे अनपढ़ हो गए हम लोग यहाँ पर, कि हमारे पास कोई कोई हमारे पास वही सर्टिफिकेट नहीं रहा, कुछ एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं रहा, हम किस चीज़ का एक्सपीरियंस दिखाए ही नहीं। बताइए सर हम कैसे करेंगे? सरकार सुनने को राजी नहीं हो रही है हमारी, कि हमसे सुन ले, हमारी हमसे बात करे, बात करने को राजी नहीं हो रही है हमसे, कहाँ जाए हम लोग?
क्या लगता है आ, कौन जिम्मेदार है आपको नौकरी?
सर खामियां सरकार की थी, अफसरों की थी, और मुख्यमंत्री जी बोलते हैं ऐसे हम सबसे पूछ के काम करेंगे, तो बिना पूछे हमें क्यों हटाया गया? जनता से इन्होंने पूछा क्यों नहीं और हटा दिया क्यों इन्होंने हमें? सर खामियां अगर थी, अगर बोलते हैं एल जी काम नहीं करने देता है तो इस्तीफा क्यों नहीं देते हैं? इस्तीफा इनको देना चाहिए सर। जब जनता की चुनी हुई सरकार है तो इनको जनता के हिसाब से काम करना चाहिए, इनको इस्तीफा देना चाहिए। अगर खामियां सरकार की थी तो इनको इस्तीफा देना चाहिए। हमारी खामियां ना थी, हमारे बेरोजगार का कहीं ये लोग नुकसान कर दिए, हम तो कहाँ जाएंगे अभी इस उम्र में, कहाँ जाएंगे?
कहाँ जाएंगे? और भी सिविल में आप भी हैं, कब से काम कर रही थी आप?
हमें भी तीन साल हो गए हैं यहाँ पे काम करते करते।
नौकरी कब बाहर हुई? कब कब बाहर किया नौकरी?
नौकरी को हमें तीन महीने से ऊपर हो गया, हमें नौकरी से बाहर कर दिया। अक्टूबर में लास्ट के मंथ में हमें नौकरी से अलग, हमारा लास्ट टारगेट था उसमें हमें अलग कर दिया गया है। हाँ जी।
कैसे चल रहा है आप?
घर तो सर हमारे पास जो माँ बाप हैं थोड़ा सा अब लगे हुए हैं धरने पे, उस वजह से हमें सोच रहे हैं कुछ मिल जाए तो काम मिल जाए हमें अच्छा रहेगा।
कई सारे लोग हैं, उनसे भी बातचीत करते हैं। ये बताइए, कब से आप नौकरी कर रहे थे?
छह साल होगी सर हमको, छह साल से इसी उम्मीद पे थे नौकरी करते,
नोटिस वोटिस दिया आपको बाहर निकालने का?
कोई नोटिस नहीं दिया, कुछ नहीं दिया। एक दिन पहले बोला कि कल से आपकी ड्यूटी खत्म, हमारी ड्यूटी खत्म कर दी और हम उस दिन से ही
बिना बताए बाहर निकाल दिया।
क्या वजह है बाहर निकालने की आप लोगों को?
उन्नीस सौ अड़सठ का एक्ट लगा दिया सर इन्होंने, उन्नीस सौ अड़सठ का एक्ट का हवाला दे के बाहर निकाल दिया।
सरकार से कोई बातचीत हुई?
अभी कुछ बात नहीं, अब शासन दे देते हैं वो बार बार में। हाँ,
ना सत्तर दिन हो गए सरकार से बात करने के लिए, हम हर जगह जा रहे हैं लेकिन हमसे कोई बात करने को राजी नहीं है कि हमारी गलती क्या है, हमें किस बेस पर निकाला गया है। एक हमें उम्मीद लगी थी हमारा परिवार चलना हो, सुचारू रूप से चलना शुरू हुआ, तभी उन्होंने उठा के हमें ऐसे पटक दिया कुचरे की तरह। हम तन मन धन से हर तरह से सेवा देते हैं, कोरोना में भी देखा, बाढ़ में हो, कोई भी आपदा आती हो, हमें गर्व होता है कि हम सिविल डिफेंस के वॉलंटियर हैं।
किराए पे रहते हैं कोई बच्चे।
और हमें एक उम्मीद लगी थी कि सरकार ने हमें एक रोजगार दिया तो हमारा पारिवारिक अच्छे से चलेगा, लेकिन इन्होंने एकदम ऐसे कर दिया। आज मेरी घरवाली डिप्रेशन में है, वो एम्स में उसमें भर्ती है, इब्बास में नौकरी।
देख सकते हैं कि ये तमाम सिविल डिफेंस के कर्मचारी हैं जो जब दिल्ली में किसी प्रकार की आपदा आती है, बाढ़ आती है, कोरोना आता है, तो उस दौरान ये तमाम कर्मचारी जो है वो काम करते हैं दिल्ली में महिलाओं की सुरक्षा के लिए। ये हर समय तैनात रहते हैं। लेकिन आज ये कर्मचारी जो है वो अपनी मांगों को लेकर, अपनी रोजगार को लेकर के यहाँ पर लड़ाई लड़ते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन ना तो सरकार इनकी सुन रही है, ना ही उपराज्यपाल सीधे तौर पर दोनों को ही जिम्मेदार ठहराते हुए नजर आ रहे हैं। कैमरा पर्सन मृदुल के साथ सुशांत मेहरा, Dilli Tak के लिए।